नमस्कार, मैं हूँ किरण, आप देख रहे हैं Prime tv. पूरा Ayodhya चर्चा में है। वहीं अगर बात करें तपस्वी छावनी मंदिर के मुख्य पुजारी जगत गुरु परमहंसाचार्य की, वो अपने बयानों को लेकर लगातार चर्चा में रहते ही हैं। लगातार उनके बयानों से सरगर्मियां भी बढ़ती रहती हैं। उन्हीं से हमारी सहयोगी मुस्कान आजमानी ने बातचीत की। इस बातचीत के दौरान उन्होंने कई ऐसे बयान दिए हैं जिससे राजनीतिक माहौल गर्मा सकता है। आप भी सुनिए क्या कुछ कहा है उन्होंने इस बातचीत के दौरान।
ने समाजवाद को बचाने के लिए
ये समाजवादी पार्टी के अंदर की बात आप बता रहे हैं गुरुजी?
बिल्कुल इंटरनल बात बता रहा हूँ, बिल्कुल उसे
हम्म। एक्सक्लूसिव लगा के चला दे क्या हम इसे?
अरे है है बिल्कुल जो है वो अखिलेश यादव जी से हमारी जो बात हुई और तो डिम्पल तो रोने लग गई।
जी। अच्छा।
डिम्पल रोने लग गई, कहें कि मैं इतना दुखी हूँ कि अब मैं चाहती हूँ कि बिल्कुल ये हट जाए। हाँ, तो हमने कहा कि जब चाहती हैं तो कहिए कि जो है तो अखिलेश जी से हटा दें। तो अखिलेश जी से उन्होंने कहा था, अखिलेश जी के बताए कि गुरु जी हटाएंगे, लेकिन थोड़ा मसाला बनने दीजिए कि जब चुनाव उनाव रहा तब हटाएं तो जनता थोड़ा खुश भी हो जाए हमसे कि नहीं समाजवादी पार्टी जो है हटा रही है। देखिए स्वामी प्रसाद मौर्य को जैसे मक्खी को निकाल के फेंक दिया जाता है उस तरह से फेंक दिया गया।
अच्छा। हम्म।
तो ये कहीं का है नहीं।
अच्छा।
अब ये तो अब कहते हैं कि जो राम विरोधी होता है ना उसका कहीं शरण नहीं होता है। तो ये तो अब ये आ, मैंने तो इसकी जो संघमित्रा को भी एक बार कहा था, हमने संघमित्रा मौर्य को एक बार कहा, हमने कहा सुनो तुम्हारा बाप है ठीक है, लेकिन भक्त प्रहलाद भी अपने बाप का त्याग कर दिए थे। तो जिस तरह से जिस तरह से भक्त प्रहलाद ने अपने राक्षस पिता हिरण्यकश्यप का त्याग कर दिया था, उसी तरह से हमने संघमित्रा मौर्य को कहा कि तुम अपने राक्षस बाप स्वामी प्रसाद मौर्य का त्याग कर दो। हालांकि उन्होंने कुछ कहा नहीं, नीचे मुड़ करके चली गई।
पिता तो पिता होते हैं।
कुछ नहीं, देखिए जो जो पिता का भी एक धर्म होता है, अगर राम विरोधी हो जाए, एक बार ये आप बड़ी गोपनीय बात बता रहा हूँ। देखिए हमारा जो सिद्धांत है क्या है, जैसे अगर अंजन लगाने से आंख फूट रही हो तो उस अंजन को हटा फेंक देना चाहिए।
हम्म।
उसी तरह से अगर स्वामी प्रसाद मौर्य जैसे किसी का बाप हो तो फिर संतान का कर्तव्य है कि पहले बाप का ही वध कर दो।
हम्म।
हाँ, ये कलंक को दूर करो। इसी में उसका अब जो स्वामी प्रसाद मौर्य जो है, चाहे स्वामी प्रसाद मौर्य हो या उदयनिधि स्टालिन हो या चंद्रशेखर हो या शिक्षा मंत्री यहाँ के, इस तरह के जो छठे छटाए जो है तो ये इस उनको कहा जा सकता है कि ये देश विरोधी लोग हैं, इनको ख़त्म करने वाले को बड़ा पुण्य मिलेगा।
हम्म।
तो इसलिए अभी हम लोगों का जो है, अभी हम लोग राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा को लेकर के जो है तो लगातार संघर्ष कर रहे हैं। हालांकि जैसे असदुद्दीन ओवैसी हैं और अभी एक ठे सुनने को आया है कि ये कौन सांसद हैं, वो भी अभी जो है तो कह रहे थे कि 20 जनवरी से लेकर 26 जनवरी तक घरे में रहो।
इस तरह से। तो इन लोगों को हम लोग जवाब दे रहा हूँ और हमने कहा कि रिमोट कंट्रोल हम लोगों के पास है, सही रहो नहीं तो सही कर दिए जाओगे।
हम्म। कौन सा रिमोट कंट्रोल है जो आपके पास है जिसका आप जिक्र कर रहे हैं?
देखिए, जो भी नफरत की राजनीति करने वाले हैं, जनता जो है सत्ता पर बैठाती है और सत्ता से हटा देती है।
हम्म।
सबका ये ये जो है लोकतंत्र में पब्लिक ही सब कुछ है।
हम्म।
तो जनता ने जैसे स्वामी प्रसाद मौर्य को वोट नहीं दिया, हार गए, उसे अब अब अगली बारी जितने इस तरह की जहर उगलने वाले लोग इंडी गठबंधन के लोग हैं, ये धीरे धीरे अब सब समाप्त हो जाएँगे। भारत बहुत स्वच्छ, माने स्वच्छता जो राजनीतिक गंदगी है वो भी धीरे धीरे जनता साफ कर रही है। और फिलहाल तो राम राज्य आने वाला है। 22 जनवरी 2024 को जब बारह बज के बीस मिनट पर रामलला अपने भव्य मंदिर में विराजेंगे, उसी समय से राम राज की शुरुआत भारत विश्व गुरु के पद पर प्रतिष्ठित।
हम्म।
और आपके चैनल के माध्यम से माध्यम से मैं देशवासियों से अपील करूंगा कि रामलला के सहित जब रामलला राम मंदिर में विराजमान हो तो राम मंदिर के सहित रामलला को अपने मन मंदिर में विराजमान करके और राम जी के आदर्शों को आत्मसात करके राम राज्य की शुरुआत में आप सहभागी बने। जय श्री राम।
एक आखिरी सवाल आपसे रहेगा कि आपने बोला कि भारत को हिंदू राष्ट्र बन जाना चाहिए, आप उसके लिए आंदोलन कर रहे हैं, हाँ। लेकिन आरएसएस की जो नेता है वो ये कहते हैं कि अब तो मुसलमानों को भी जय श्री राम बोल देना चाहिए, गुरेज नहीं करना चाहिए।
हाँ देखिए, अब देखिए संघ के लोग जो है ना, उनका कहना ये है कि जैसे अब जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री थे गुलाम नबी आज़ाद, उन्होंने कहा कि मुगल आए थे तो 20-25 ठे आए थे यहाँ, बाकी ये जो 25 करोड़ हो गए हैं सब हिंदू से कन्वर्टेड हैं।
हम्म। हम्म।
तो जो जिनके पूर्वज हिंदू थे अब उनको अपने पूर्वजों का ध्यान करके घर वापसी करने का समय है। तो संघ का प्रयास ये है कि जब हिंदू से ही मुसलमान बने हैं तो इनको अलग ना किया जाए, ये फिर से अपने घर वापसी कर लेंगे धीरे धीरे।
हम्म।
और मैं तो कहता हूं कि हिंदू राष्ट्र घोषित होने के पाँच साल इंतजार करिए, किसी को कुछ नहीं करना है, अपने आप जितने ईसाई मुल्ला हैं सब घर वापसी कर लेंगे। इसके बाद किसी चर्च में जाने के लिए कोई पादरी नहीं मिलेगा, किसी मस्जिद में जाने के लिए कोई मौलवी नहीं मिलेगा, कोई इमाम नहीं मिलेगा। हम लोग कुछ मारे पीटेंगे नहीं, ये अपने आप घर वापस। इनको जब तक फ्री का राशन मिल रहा है तभी तक इनको जो है तो ये कहते हैं कि भाई अल्लाह बच, बच्चे अल्लाह के देन हैं और नौकरी के लिए मोदी को गरिया रहे हैं।
हम्म।
तो इसलिए जो है इनकी सबसे यह है कि जो तुष्टिकरण की राजनीति है वो तब तक चलेगी जब तक ईसाई मुसलमानों की नेशनलिटी नहीं खत्म होगी।
जी।
इनकी नेशनलिटी खत्म हो, भारत हिंदू राष्ट्र बने, सारी बीमारी ही खत्म हो जाएगी। और वैसे भी मैं कहता हूँ कि देखिए 16 अगस्त उन्नीस सौ उन्नीस सौ छियालीस को जो डायरेक्ट एक्शन डे जारी हुआ वो उनकी तरफ से हुआ। हमारे निर्दोष हिंदुओं की हत्या यहाँ के लोगों ने किया, मुसलमानों ने कहे हमको अलग कंट्री चाहिए, मिल गया उनको। और आज़ाद भारत के बाद में जिस तरह से हम 1990 हिंदू नरसंहार कश्मीर हुआ, ये इसको इस तरह की जो घटनाएँ हुई, इसको मद्देनजर अब समय है कि भारत को संवैधानिक रूप से हिंदू राष्ट्र घोषित कर दिया जाए, उसको लेकर के हम लोग लगे हैं। और ये हिंदू राष्ट्र मैं बता रहा हूँ बहुत जल्दी होगा और भारत का राष्ट्रीय ध्वज भगवा होगा।
बिल्कुल, धन्यवाद स्वामी जी हमारे साथ Prime tv पर जुड़ने के लिए। तो देखिए, एक तरफ राम मंदिर को लेकर उत्साह है, तैयारियां जोरों शोरों पर चल रही हैं और तैयारियां यूं कहें कि अपने अंतिम दौर पर पहुंच चुकी हैं। ऐसे में लगातार स्वामी जी की तरफ से ये मांग की गई है कि वो जल्द से जल्द भारत को हिंदू राष्ट्र बनाएं और अब तो उन्होंने ये भी एक बड़ी बात कही कि जल्द ही पूरा भारत हिंदू राष्ट्र बन जाएगा, लेकिन उससे पहले उन्होंने सभी श्रद्धालुओं से अपील की है कि 22 जनवरी को वो बेहद ही बड़ा दिन बनाएं और दशकों जन्मों बरसों तक हमारी पीढ़ियां इस दिन को याद रखे, जिसके लिए हर एक हिंदू को काम करने की जरूरत है। Prime tv के लिए मुस्कान उस्मानी, Ayodhya से।
Ayodhya चर्चा में है, राम मंदिर और प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम चर्चा में है। ऐसे में राजनीति भी पूरी तरह इसी मामले के इर्द गिर्द घूम रही है। इस मामले से जुड़ा सवाल हमारी सहयोगी स्वप्निल यादव ने बीजेपी नेता सत्यम सिंह से किया। इस दौरान सत्यम अखिलेश यादव पर तीखी प्रतिक्रिया जाहिर करते नजर आए। उन्होंने कहा कि हर कोई राम मंदिर पर सियासत करने में जुटा है। इसके अलावा सत्यम सिंह ने इस बाबत क्या कुछ कहा, आइए आपको दिखाते हैं।
श्री राम की नगरी में, मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम की नगरी में आज हम आ पहुंचे हैं और यहाँ से आप तक वो सारी बातें पहुंचा रहे हैं और यहाँ की ग्राउंड रिपोर्टिंग के जरिए क्या कुछ जानकारी है, क्या कुछ चीजें हैं वो हमने आप तक पहुंचाई हैं। लेकिन इसी बीच हमारे साथ मौजूद हुए हैं जौनपुर के महामंत्री सत्यम सिंह, बीजेपी के जो नेता हैं। तो चलिए आज इनसे खास बातचीत करते हैं। तो सत्यम सिंह, जैसा कि हमने देखा कि यहाँ पर लगातार राम मंदिर को लेकर कार्य जारी है, तो कार्य में क्या कुछ निर्माण कार्य चल रहा है, कितना बचा है और कितना जानकारी इस निर्माण कार्य की है, हम आपसे जानना चाहेंगे।
लगभग लगभग पंचानवे परसेंट निर्माण कार्य हो चुका है, पाँच परसेंट बचा है, वो भी बहुत तेज़ी से कार्य हो रहा है पूरे Ayodhya में।
जी।
और बाईस तारीख को जैसा कि आप लोग जान रहे हैं उसका उद्घाटन है और पूरे विश्व से लोग आएंगे, पूरे विश्व से लोग आएंगे।
जी। जी।
इस चीज़ की तैयारियां चल रही हैं। इसके लिए माननीय हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी आ रहे हैं इसी का जायजा लेने के लिए और पूरे प्रदेश के आला अधिकारी और सारे लोग, देश के पूरे प्रदेश के कार्यकर्ता सारे लोग लगे हैं तैयारी।
जी। जी। ये तो हो गई बात निर्माण कार्य की, लेकिन सत्यम, हम लोग जानना चाहेंगे सत्यम सिंह की क्या कुछ व्यवस्थाएं की जा रही हैं लोगों के लिए और क्या कुछ जानकारी है, क्योंकि राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा का दिन करीब आ गया है और अब हर कोई जानना चाहता है कि क्या कुछ लोगों के लिए व्यवस्था की जा रही है।
लोगों के लिए प्रसाद की व्यवस्था की जा रही है भव्य रूप से।
जी।
लोग इसलिए बनाया जा रहा है, रास्ते बन रहे हैं कि भीड़ भाड़ ना हो, कोई मतलब विवाद ना हो, सारे लोग आसानी से पहुंच सकें।
जी।
जो है इसी सब तैयारियां चल रही हैं।
लगभग ये तो हो गई तैयारियों की बात। जैसा कि 22 जनवरी को यहाँ पर सभी नेतागण पहुंचेंगे, तो विपक्ष के किन-किन नेताओं को इनविटेशन दिया जा चुका है राम मंदिर में, राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा में पहुंचने के लिए?
विपक्ष के सारे लोगों को निमंत्रण दिया जा चुका है, कोई बचा हुआ नहीं है। जो भी श्री भगवान श्री राम को मानने वाला है, जो हम हमारे आराध्य हैं, उन सारे लोगों को आना चाहिए। बाकी निमंत्रण सबको मिल चुका है, कोई ऐसा नहीं है जिसको निमंत्रण न पहुंचा हो।
तो जैसा कि सत्यम जी, हम लोगों ने देखा कि लाल कृष्ण आडवाणी राम मंदिर के लिए काफी सक्रिय थे, तो क्या उनको न्योता भेजा जाएगा या भेजा जा चुका है?
वो, वो, वो वही जो है नींव डालने वाले हैं, उनको न्योता भेजने की ज़रूरत नहीं है। उन्हीं के प्रेरणा से आज मंदिर बन रहा है, उनको, उनको न्योता भेजने की ज़रूरत ही नहीं है।
क्यों, अगर सबको न्योता भेजा जा रहा है तो आखिर उन्हें क्यों नहीं? क्योंकि न्योता के हकदार तो वो भी हैं।
भेजा गया है, मैं, मैं वो बात नहीं कह रहा, मगर लोगों को आगे कहीं न कहीं चल के और सारी चीज़ें करने वाले आदरणीय हमारे पार्टी के वरिष्ठ नेता आदरणीय लाल कृष्ण आडवाणी जी ही हैं, तो इसलिए जो है निश्चित रूप से वो आएंगे, उनकी भागीदारी रहेगी।
तो सत्यम जी, क्या अखिलेश यादव प्राण प्रतिष्ठा में, रामलला की प्राण प्रतिष्ठा में आएंगे या नहीं, जनता जानना चाहती है।
देखिए, आपको जानकारी है कि नहीं है, वो तो जो है मुल्ला मुलायम को मानने वाले लोग हैं और वही लोग तो राम भक्तों पे गोलियां चलवाई थी। आपको भूलना नहीं चाहिए, अगर आपको नहीं याद होगा तो पता करिए पहले। अब वो आएंगे नहीं आएंगे, अगर वो आते हैं तो मैं रोकूंगा सबसे पहले, उनको आने का कोई अधिकार ही नहीं है। इतने दि-, इतना दिन वो लोग शासन किए और उसके बाद राम मंदिर पे जो है राम भक्तों पे गोली चलवाए, उनको आने का तो कोई अधिकार नहीं है। अगर वो आएंगे तो मैं जो है रोकूंगा उनको। मैं ढाल बन के खड़ा रहूंगा।
लेकिन भगवान के दर्शन करने के लिए कैसे सत्यम जी रोका जा सकता है, क्योंकि उस भगवान के दर्शन के तो सभी हकदार होते हैं।
सभी हकदार होते हैं। उस समय वो कहाँ थे जिस दिन, जिस समय म-, अ, मंदिर जो है बनने जा रहा था, तो राम भक्तों पे जब गोलियां चलाई जा रही थी तो उस समय उनका हक कहाँ था? उसी समय तो वो अपना हक खो चुके हैं।
किसी के राम, किसी के राजा राम, किसी के मर्यादा पुरुषोत्तम राम। अब देखना होगा कि राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा में कौन-कौन शामिल होता है, ये देखना काफी दिलचस्प होगा। अब इसी के साथ हमें दीजिए इजाजत और आप देखते रहें Prime tv.
फिलहाल के लिए इतना ही, लेकिन Ayodhya प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम और Ayodhya से जुड़ी हुई खबरों के लिए आप बने रहिए Prime tv के साथ।